Hello friends, welcome to MECHANICAL TECH HINDI. Friends, आज की इस वीडियो में आपको bike और scooter में यूज होने वाले carburetor और फ्यूल इंजेक्टर के बीच में क्या डिफरेंस है ये बताने वाला हूँ। मैं टोटल 12 अलग-अलग पॉइंट्स पे इन दोनों को ही कंपेयर करूंगा और आपको बताऊंगा कि किन पॉइंट्स पे carburetor बेहतर है और किन किन पॉइंट्स पे फ्यूल इंजेक्टर बेहतर है। वैसे इससे पहले एक वीडियो में मैंने आपको bike और scooter में फ्यूल इंजेक्टर किस तरह से काम करता है और bike से carburetor को क्यों हटाया गया ये बता रखा है। लिंक मैं आपको इस वीडियो का डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, तो इस वीडियो को पूरा देखिए और अगर आप चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब भी जरूर कर ले। फ्रेंड्स, शुरुआत करते हैं हम लोग इंट्रोडक्शन के साथ। देखिए, carburetor में क्या होता है कि जो एयर और फ्यूल है, यानी कि जो हवा और पेट्रोल है, वो मिक्स होके इंजन के cylinder के अंदर में जाता है। वहीं दूसरी तरफ जो फ्यूल इंजेक्टर होता है वहां पे सिर्फ जो फ्यूल है, सिर्फ जो पेट्रोल है, उससे इंजन के cylinder के अंदर में फ्यूल इंजेक्टर के द्वारा स्प्रे किया जाता है। यानी कि जो हवा और पेट्रोल है, जो फ्यूल इंजेक्टर सिस्टम है, वहां पे इंजन के cylinder के अंदर जाके मिलता है। अब हम लोग आते हैं ऑपरेशनल कंट्रोल में। देखिए, जो carburetor होता है वो पूरी तरह से एक मैकेनिकल कंपोनेंट होता है और इसे मैनुअली सेट और ऑपरेट करवाना पड़ता है। यहाँ पे क्या है कि जितना भी हम लोग को एयर और फ्यूल का जो रेशियो है, जो हवा और पेट्रोल का मात्रा सेट करना है, वो हम लोगों को मैनुअली सेट करना पड़ता है और उसके अकॉर्डिंग ही जो carburetor है वो इंजन के cylinder के अंदर में एयर फ्यूल का रेशियो है वो भेजता है। लेकिन जो फ्यूल इंजेक्टर सिस्टम है वहाँ पे ईसीयू होता है, यानी कि इलेक्ट्रॉनिक कंट्रोल यूनिट, या इसे हम लोग इंजन कंट्रोल यूनिट भी कह सकते हैं। और यहाँ पे बहुत सारे सेंसर्स होते हैं, जैसे कि throttle position sensor, crank shaft position sensor, cam shaft position sensor, तो ये सारे सेंसर्स होते हैं। अब फ्यूल इंजेक्टर सिस्टम में फ़ायदा ये हो जाता है कि इन सेंसर्स और ईसीयू के द्वारा जो डेटा आ रहा है उसके अकॉर्डिंग ही जो फ्यूल इंजेक्टर है वो उस फ्यूल को यानी कि पेट्रोल को इंजन के cylinder के अंदर में स्प्रे करता है। यानी कि इंजन के ऊपर में लोड कितना है, इंजन का speed कितना है, राइडिंग कंडीशन क्या है, राइडिंग टेम्परेचर क्या है, इंजन का टेम्परेचर क्या है, थ्रॉटल का जो रिस्पॉन्स है वो कितना है, ये सब कुछ ऑटोमेटिकली और इलेक्ट्रॉनिकली ईसीयू के द्वारा कंट्रोल किया जाता है फ्यूल इंजेक्टर सिस्टम में। अब इससे जो बेहतर होता है वो मैं आपको बताने वाला हूं। तो तीसरा पॉइंट है इंजन का परफॉर्मेंस। अब देखिए, फ्यूल इंजेक्टर सिस्टम से फ़ायदा ये हो जाता है क्योंकि सब कुछ यहाँ पे ईसीयू द्वारा कंट्रोल किया जाता है, तो इंजन का परफॉर्मेंस है वो carburetor के मुकाबले थोड़ा बेहतर हो जाता है। मैं आपको एग्जांपल भी बताता हूँ। देखिए, TVS Apache RTR 164 भी जो motorcycle है वहाँ पे आपको carburetor का वर्जन भी मिल जाएगा और वहाँ पे आपको EFI यानी कि इलेक्ट्रॉनिक फ्यूल इंजेक्टर सिस्टम वाला वर्जन भी मिल जाएगा। अब जो carburetor वर्जन है TVS Apache का, वो हम लोग को 8000 आरपीएम पे 16.5 पीएस का मैक्सिमम power आउटपुट देता है। जो EFI वर्जन है वो हम लोग को 8000 आरपीएम पे 16.8 पीएस का मैक्सिमम power आउटपुट देता है। अब इससे फायदा क्या होता है कि फ्यूल इंजेक्टर है, इसलिए जो TVS Apache RTR जो EFI वर्जन है उसका हम लोग को टॉप speed ज़्यादा मिल जाएगा। तो इस तरह से इंजन का परफॉर्मेंस जो है, जो power आउटपुट है, ये बेहतर हो जाता है।
अगला पॉइंट है फ्यूल की एफिशिएंसी। मैं आपको बताऊं कि कहीं ना कहीं चूंकि सब कुछ यहाँ पे इलेक्ट्रॉनिकली ईसीयू द्वारा कंट्रोल किया जा रहा है फ्यूल इंजेक्टर सिस्टम में, तो इसलिए यहाँ पे हम लोग का जो फ्यूल का एफिशिएंसी है, जो माइलेज है, वो स्लाइटली carburetor के मुकाबले बेहतर देखने को मिलेगा, क्योंकि carburetor में एक सेट अमाउंट ऑफ फ्यूल जितना हम लोग सेट करते हैं, उसका थ्रॉटल पोजीशन वगैरह जितना सेट करते हैं, जितना ट्यूनिंग करते हैं, उस हिसाब से लगातार उतना ही फ्यूल जाते रहता है। लेकिन फ्यूल इंजेक्टर सिस्टम में ऐसा नहीं होता है, तो आपको माइलेज वगैरह यहाँ पे बेहतर देखने को मिलेगा। फ्रेंड्स, अगला जो पॉइंट है वो है मेंटेनेंस एंड रिपेयरिंग। मैं आपको बता दूं कि जो carburetor होता है और उसके जो पार्ट्स होते हैं उनको मेंटेन करना ज़्यादा बेहतर होता है, ज़्यादा आसान होता है, ठीक है, फ्यूल इंजेक्टर के मुकाबले में। कोई बंदा भी अगर मैकेनिक है या मैकेनिक नहीं भी है तो भी वो अपने carburetor को क्लीन वगैरह कर सकता है, सेट ट्यून कर सकता है और रिपेयर भी कर सकता है। लेकिन फ्यूल इंजेक्टर सिस्टम क्योंकि अभी bike में नया है, इसलिए फ्यूल इंजेक्टर सिस्टम जो है, जो टेक्नोलॉजी है, उसे पूरी तरह से मेंटेन और रिपेयर करना मुश्किल है, हर एक किसी के बस की बात नहीं होती है। अगला जो पॉइंट है वो है बेटर कोल्ड स्टार्ट। मैं आपको बताऊं कि अक्सर अगर आपके पास पहले carburetor से रिलेटेड bike या scooter होगा तो आपने देखा होगा कि ठंड के समय में, ठीक है, आपको अपने bike या फिर scooter को स्टार्ट करने में प्रॉब्लम आता होगा। आप कई बार चोक लेते होगे, चोक लेने से भी स्टार्ट नहीं होता होगा, इस तरह का प्रॉब्लम आता होगा। लेकिन आपको एफ आई जो motorcycle या scooter है वहाँ पे इस तरह का प्रॉब्लम नहीं देखने को मिलेगा। यहाँ पे बेटर कोल्ड स्टार्ट, ठंड के समय में बेहतर से गाड़ी स्टार्ट हो पाएगी, या इंजन जब ठंडा हो नॉर्मल कंडीशन में भी, तब भी आपको स्टार्टिंग वगैरह का इशू नहीं होगा, क्योंकि यहाँ पे चोक वगैरह का सीन नहीं है। अगला जो इंपॉर्टेंट पॉइंट है वो है इंस्टॉलेशन। अब देखिए, मैं आपको बताऊं कि चूंकि carburetor में कोई भी इलेक्ट्रिकल कंपोनेंट्स वगैरह इलेक्ट्रिकल पार्ट्स नहीं होता है, इसलिए carburetor को निकालना और लगा पाना ज़्यादा आसान होता है और कहीं पे भी किया जा सकता है, लोकल गैरेज वगैरह में भी आसानी से किया जा सकता है। लेकिन चूंकि जो एफ आई सिस्टम है वहाँ पे बहुत सारे इलेक्ट्रिकल कंपोनेंट्स होते हैं, कोडिंग वगैरह होता है, तो उससे निकालना और लगाना और सेट करना, इंस्टॉल करना अभी के टाइम पे थोड़ा मुश्किल काम है। भले ही आगे जाके ये आसान हो जाएगा जब लगातार बहुत सारी गाड़ियाँ आने लगेगी, लेकिन अभी इंस्टॉलेशन carburetor का ज़्यादा आसान है। चलिए अगला पॉइंट है कार्बन एमिशन। आसान लफ्ज़ों में कहें तो जो गाड़ी के साइलेंसर से जो धुआं निकलता है तो उसमें प्रदूषण की मात्रा कितना है। तो मैं आपको बताऊं कि चूंकि अभी B S six emission norms लागू हो चुका है, आपको बी एस सिक्स की गाड़ियाँ देखी जा रही है और जैसे जैसे बी एस नॉर्म्स चेंज होते जाते हैं तो जो गाड़ियों के एग्जॉस्ट से जो धुआं निकलता है उसमें जो प्रदूषण गैस होता है उसे कम करने का आदेश दिया जाता है। तो मैं आपको बताऊं कि जो एफ आई सिस्टम वाले टू व्हीलर्स हैं वहाँ पे कार्बन एमिशन जैसे कि carbon monoxide, hydrocarbon, sulphur oxide, nitrogen oxide, इस तरह के जो हार्मफुल गैसेस है वो आपको कम देखने को मिलेंगे। इसलिए कम देखने को मिलेंगे क्योंकि एफ आई सिस्टम में जो फ्यूल है वो अननेसेसरी बर्न नहीं होता है, उसका बर्निंग सही होता है और जो लोड हो, जो कंडीशन उस हिसाब से ही फ्यूल जाता है। लेकिन carburetor वाली जो गाड़ियाँ होती है वहाँ पे एफ आई के मुकाबले जो कार्बन एमिशन है, जो धुआं है, जो पॉल्यूशन है वो ज़्यादा निकलता है। तो एक इस मामले में तो एफ आई बेहतर है। अगला इंपॉर्टेंट पॉइंट है वो है cost. अब देखिए, carburetor पूरा सेट हो या carburetor का जो पार्ट्स हो उसका cost कम होता है। एफ आई सिस्टम से जुड़ा हुआ जो टेक्नोलॉजी से जुड़ा हुआ जो भी पार्ट्स वगैरह, जो भी components है वो कॉस्टली होते हैं। तो इस मामले में carburetor ज़्यादा बेहतर होता है। अगला है पेट्रोल की क्वांटिटी। अब ये एक बहुत ही इंपॉर्टेंट पॉइंट है। carburetor में फ़ायदा ये हो जाता था हम लोगों को, बीस रुपये, तीस रुपये, पचास रुपये, सौ रुपये, जितना मर्जी उतना का पेट्रोल डलाओ आराम से चलो, उससे carburetor को किसी तरह का प्रॉब्लम नहीं होता था। लेकिन जो एफ आई वाले टू व्हीलर्स है वहाँ पे आपको गौर करना है कि आपको हमेशा वहाँ पे दो से तीन लीटर या उससे ज़्यादा पेट्रोल रखना है। मैं आपको बता दूं कि ऐसा बिल्कुल नहीं है कि अगर आप पचास रुपये, सौ रुपये, डेढ़ सौ रुपये का पेट्रोल रखते हो तो एफ आई वाले टू व्हीलर्स नहीं चलेंगे, ऐसा नहीं है, वो चलेंगे, वो बिल्कुल चलेंगे। लेकिन अगर आप लगातार कम पेट्रोल रख के इन मोटरसाइकिल्स वगैरह को चलाते हो तो जो एफ आई है, जो फ्यूल इंजेक्टर है या उसका जो सिस्टम फ्यूल पंप वगैरह है वो जल्दी ख़राब हो सकता है। तो यहाँ पे carburetor बेहतर था, जितना मर्जी उतना पेट्रोल रखो, ठीक है। अगला जो है वो है लाइफ स्पैन। मैं आपको बता दूं कि carburetor जो है वो फ्यूल इंजेक्टर के मुकाबले ज़्यादा लंबे समय तक चलने वाले, ज़्यादा ड्यूरेबल होते हैं। मैं आपको बताऊं कि ऐसा नहीं है कि एफ आई जल्दी ख़राब हो जाते हैं, लेकिन टू व्हीलर के केस में अक्सर देखा गया है कि इनका जो मेंटेनेंस का इशू देखने को मिलता है। बहुत से लोग इसे अच्छे से मेंटेन करते हैं, बहुत से लोग मेंटेन नहीं करते हैं। अब एफ आई वगैरह का जो bike है उसका आप मेंटेन नहीं करते हो तो जो फ्यूल इंजेक्टर वगैरह है वो जल्दी ख़राब हो सकता है। तो लाइफ स्पैन carburetor का नॉर्मल कंडीशन में ज़्यादा बेहतर होता है। अब आगे हम लोग बढ़ते हैं price के ऊपर में, जो cost है, ठीक है, जो व्हीकल का price है। तो मैं आपको बताऊं कि आपने भी गौर कर लिया होगा अब तक कि जो फ्यूल इंजेक्टर वाले, जो F I, E F I वगैरह जो टू व्हीलर्स है उनका price जो carburetor वाले जो टू व्हीलर्स थे उनके मुकाबले पाँच से पंद्रह हज़ार तक ज़्यादा देखने को मिलता है। इसलिए क्योंकि यहाँ पे इंजन में कुछ सेंसर्स वगैरह को देना पड़ा, इंजन में कुछ चेंजेस करना पड़ा ताकि जो एमिशन कंट्रोल किया जा सके। तो cost के मामले में देखा जाए तो ये ज़्यादा बेहतर था carburetor, इसमें कम में हम लोग को गाड़ियाँ मिल जाती थी, अभी थोड़ा ज़्यादा पैसा खर्चा करना पड़ रहा है। अब फ्रेंड्स अगर हम लोग इसे समअप करें तो मैं आपको बताऊं कि फ्यूल इंजेक्टर की बात करें तो यहाँ पे आपको फ्यूल की एफिशिएंसी, इंजन का परफॉर्मेंस और जो एमिशन कंट्रोल है ये सब देखने को मिलने वाला है। carburetor की बात करें तो यहाँ पे आपको low cost, low maintenance, easy repairing ये सब देखने को मिलने वाला है।
वैसे आपको इन दोनों में से कौन सा टू व्हीलर ज़्यादा पसंद है और आपके पास कौन सा टू व्हीलर है, ये आप मुझे कमेंट करके जरूर बताएं। इसके अलावा अगर आप carburetor के बारे में ज़्यादा अच्छी तरह जानना चाहते हो तो इसके ऊपर डिटेल वीडियो मैंने ऑलरेडी अपलोड किया, वो लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा। तो आज का वीडियो पसंद आया तो वीडियो को लाइक और शेयर जरूर कर दे। वीडियो के बारे और चैनल के बारे में अपनी राय आप मुझे कमेंट करके जरूर बताएं। इसके अलावा अगर आप चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब भी जरूर कर ले। मिलते हैं अगले वीडियो में। Thanks for watching this video. Good bye.